और एक बार खबर फिर से राजधानी Raipur से, जहां ठंड ने Chhattisgarh में अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। Chhattisgarh के कई जिलों में रविवार सुबह घना कोहरा छाया रहा। महासमुंद के लाफिन खुर्द में सुबह नौ बजे तक पांच फीट तक विजिबिलिटी रही। वाहनों को लाइट का सहारा लेना पड़ा। कोरबा में भी शीतलहर चल रही है और यहां सुबह तक कोहरा छाया रहा। हालांकि पश्चिम से आ रही हवा के कारण दो डिग्री तक दिन और रात का पारा चढ़ा रहा। आने वाले दो दिनों में न्यूनतम तापमान में हल्की गिरावट आएगी। शनिवार को Raipur समेत कई जिलों पर सुबह बादल छाए रहे, फिर दोपहर में धूप निकल गई। विक्षोभ के असर के कारण Raipur, दुर्ग, बिलासपुर में रात का पारा भी बढ़ा है। शनिवार को प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान सात दशमलव नौ डिग्री नारायणपुर में रिकॉर्ड किया गया। सबसे अधिक तापमान डोंगरगढ़ में उनतीस दशमलव चार डिग्री रहा। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में भी ठंड का असर है, लेकिन शुक्रवार की तुलना में शनिवार को Raipur, बिलासपुर, अंबिकापुर, पेंड्रा में न्यूनतम तापमान औसत से एक से दो डिग्री अधिक रहा, जिससे लोगों को ठंड से हल्की राहत मिली है। शनिवार को नारायणपुर सबसे ठंडा रहा। नारायणपुर में न्यूनतम तापमान सात दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पश्चिमी विक्षोभ के असर से रात के तापमान में बढ़ोतरी हुई और शुक्रवार को Raipur में बारह दशमलव तीन डिग्री था, जो कि बढ़कर चौदह दशमलव चार डिग्री में पहुंच गया। बिलासपुर में रात का पारा ग्यारह दशमलव छह से बढ़कर चौदह दशमलव चार डिग्री रहा। शुक्रवार को दुर्ग में रात का पारा दस डिग्री था, जो शनिवार को बढ़कर बारह दशमलव चार डिग्री पर पहुंचा।
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूज़ को और बेल आइकन को दबाएं।
ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News, हर पल, हर क्षण, हर सच।